दोस्तो राम सेतु से पहले अक्षे कुमार की फिल्मों का बाइकॉट के आ गया और अक्षे कुमार की बहुत सारी फिल्म में बॉक्स ओफिस पर फ्लॉप रही लेकिन वही राम सेतु को पबलिक खूब सपोर्ट कर रही है फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर तीन दिनों में ही वो तूफान ला दिया है कि फिल्म बॉक्स ओफिस पर सूपरेट हो चुकी है जा दोस्तो जैसा कि आप सबी जानते होंगे 25 अक्टूबर को दिवाली के खास मोके पर सिनेमा गरो मेरे लिस हुई थी अक्षे कुमार की फिल्मर रामसेतु और सामने थी बॉल्यूट के सिंगाम अचे देवगन की फिल्म ठाइंक गॉड लेकिन भाबा जूदिस के रामसेत और फ्लॉप के बारे में तो दोस्तो बस आप इस वीडियो के साथ पाने रहिएगा लेकिन दोस्तो उससे पहले अगर आप अक्षे कुमार को एक बहुतरी नभीनेता मांते हैं तो इस वीडियो को दिल से लाइक करें और साथ इस चेनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर दोस्तो अगर बात करें राम सेतु की तो अभिशेक शर्मा की डिरेक्शन में ये फिल्म बनी थी और फिल्म के रिलिस से पहले ही फिल्म को लेकर बहुत ज्यादा बस बना हुआ था फिल्म में हमें अक्षे कुमार के साथ चेकलिन फर्णांडेस और नुश्रत भरूचा भ अकड़ा बहुत का में फिल्म का बॉक्स ओफिस कलेक्शन तीन सो करोड उपे के भी पार जाने वाला है दोस्तो बात करें फिल्म के बॉक्स ओफिस कलेक्शन की तो उससे पहले मैं आपको बता दू कि फिल्म को इंडिया के अंदर लगबग 35 स्क्रीनों पर रिलिस क्या गय फिल्म ने अपने पहले दिन्यानी के ओपनिंग डे पर इंडिया में जो नेट बॉक्स ओफिस कलेक्शन क्या था वो किया था 15 करोड 30 लाक उरपे का और वहीं फिल्म का वर्ड वाइट कलेक्शन था अपने पहले दिन का 23 करोड उपे फिर दूसरे दिन फिल्म ने 11 करोड उपे इंडिया से नेट कमाए तो वही फिल्म का वर्ड वाइड कलक्शन रहा दूसरे दिन का 15 करोड उपे अब तो पहले जो दो दिनों का कलक्शन था इंडिया में वह हो चुका था 26 करोड 30 लाग उपे और वही फिल्म का वर्ड वाइड कलक्शन हो चुका था लगबग 40 कर हो चुकी है तो तीसरे दिन यानि के अगर आज की बात करूँ तो आज फिल्म नो करोड रुपे इंडिया से कमा रही है और फिल्म का वर्ड वाइड कलेक्शन 13 से 14 करोड रुपे होने वाला है तो फिल्म का पहले तीन दिनों का जो इंडिया में नेट बॉक्स आफिस कलेक्शन है वो 35 करोड रुपे हो जाएगा और वोई फिल्म वर्ड वाइड में 50 करोड रुपे का अकड़ा भी पार कर जाएगी और पहले तीन दिनों में वर्ड वाइड में 50 करोड रुपे की कमाई कर रही है तो ये खास बात है क्योंकि इससे पहले अक्षे कुमार के फिल्म में 50-60 करोड पर ही डेर हो गई थी लेकिन तीन दिनों में राम सिर्थू 50-60 करोड रुपे कमा चुकी है तो मुझे लगता है कि कही न कही फिल्म के शुरुआत पढ़िया है और अपने विकेंड तक यानी कि आने वाला जो सटरडे और संडे है जो आने वाला विकेंड है इसमें फिल्म और भी अच्छा कलेक्शन करेगी और फिल्म बॉक्स आफिस पर सूपारिट होगी